नमस्कार दोस्तों, गुड मॉर्निंग, राधे राधे, जय श्री कृष्णा, सभी को राम राम। आप मेरे साथ हैं सभी उत्कर्ष एग्रीकल्चर यूट्यूब चैनल पर और यहाँ हम पढ़ रहे हैं राजस्थान का इतिहास और मॉडर्न राजस्थान में सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक है और वो सबसे इंपॉर्टेंट परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण टॉपिक और वो है राजस्थान का एकीकरण। तो राजस्थान का एकीकरण है और राजस्थान का एकीकरण जो है वो परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। सभी परीक्षा में राजस्थान के जितने भी कंपटीशन एग्जाम होते हैं उन सब में प्रश्न आते हैं इसमें से, तो महत्वपूर्ण प्रश्न हैं आज एकीकरण से संबंधित, उनके बारे में हम चर्चा करने वाले हैं। तो आप सभी इस क्लास से डेली रेगुलर जुड़ें क्योंकि सुबह साढ़े नौ बजे क्लास होती है और साढ़े नौ से साढ़े नौ से ये क्लास जब स्टार्ट होती है तो उसमें हम राजस्थान के इतिहास है उसको पढ़ रहे हैं, उसमें मॉडर्न राजस्थान पढ़ रहे हैं जिसमें राजस्थान का एकीकरण है उसको पढ़ रहे हैं। तो यहाँ पर आज जो प्रश्न करने वाले हैं उसमें पहला प्रश्न अगर हम बात करें तो देखो, राजस्थान के निम्नलिखित में से बृहद राजस्थान किस रियासत का विलय नहीं हुआ। अब बताओ निम्न में से किस का बृहद राजस्थान में विलय नहीं हुआ था। बृहद राजस्थान कौन सा चरण है? ये फोर्थ चरण है, तो चौथा चरण है। और चौथा चरण जो है वो कब हुआ? तो चौथा चरण तीस मार्च, तीस मार्च उन्नीस सौ उनचास ईस्वी, तीस मार्च उन्नीस सौ उनचास ईस्वी की बात थी। चौथा चरण था बृहद राजस्थान, जिसमें कौन कौन से मिलाए गए थे तो मैंने आपको बताया था J J J B, triple J B, Jaipur, Jodhpur, Jaisalmer और बीकानेर, चार रियासत हैं जिनका बृहद राजस्थान में विलय हुआ था। अब इसमें कौन सी रियासत है जिसका विलय नहीं हुआ है? तो देखो कोटा रियासत है और कोटा जो रियासत है इसका विलय हुआ था द्वितीय चरण में। कौन सा चरण है? द्वितीय चरण है और द्वितीय चरण में इसका विलय हुआ था और द्वितीय चरण में विलय हुआ और इसकी राजधानी भी बना था दूसरे चरण की कोटा। और यहाँ चौथे चरण में कौन कौन सी थी? जयपुर, जोधपुर, जैसलमेर और बीकानेर थी। तो द्वितीय चरण था जिसमें कोटा का विलय हुआ था। तो यहाँ बृहद राजस्थान विलय नहीं है, इसका विलय है किसका? कोटा का। और कोटा का किसमें हुआ था? पूर्व राजस्थान संघ में, पूर्व राजस्थान संघ। तो पूर्व राजस्थान संघ है और पूर्व राजस्थान संघ में इसका विलय हुआ था। अगला प्रश्न है, एकीकरण के किस चरण का नाम संयुक्त बृहद राजस्थान था? एकीकरण के किस चरण का नाम संयुक्त बृहद राजस्थान था? तो एकीकरण का कौन सा चरण है जिसका नाम संयुक्त बृहद राजस्थान था? तो संयुक्त बृहद राजस्थान एकीकरण के कौन से चरण का नाम है? देखो पहला है उसका नाम है मत्स्य संघ, पहले का नाम मत्स्य संघ है, पहले का नाम मत्स्य संघ है। दूसरे का नाम पूर्व राजस्थान संघ है, पूर्व राजस्थान संघ है, तो दूसरे का नाम पूर्व राजस्थान संघ है दोस्तों। तीसरे का नाम क्या है? संयुक्त राजस्थान, संयुक्त राजस्थान है, तो तीसरे का नाम संयुक्त राजस्थान है। चौथे का नाम वृहद राजस्थान है, वृहद राजस्थान है, चौथे का नाम वृहद राजस्थान है। आगे बात करें पांचवें की, तो पांचवा जो है उसका नाम है संयुक्त वृहद राजस्थान, संयुक्त बृहद राजस्थान है पांचवें चरण का नाम। तो पांचवा जो चरण है उसका नाम क्या हो जाएगा? संयुक्त बृहद राजस्थान। छठवें में नाम पड़ गया था राजस्थान और सातवें में भी नाम पर क्या है? राजस्थान। तो ऐसे ये सात चरणों के नाम थे। पहले का नाम मत्स्य संघ, दूसरे का पूर्व राजस्थान संघ, तीसरे का संयुक्त राजस्थान, चौथे का बृहद राजस्थान, पांचवें का संयुक्त बृहद राजस्थान और छठवें का राजस्थान है, छठवें का राजस्थान है।
संयुक्त बृहद राजस्थान है। तो यहाँ पर डी जो है उस डी आंसर हो जाएगा। तो डी जो आंसर है वो पांचवा चरण है संयुक्त बृहद राजस्थान। अगला प्रश्न है, और अगला प्रश्न क्या कह रहा है, देखो सुमेलित कीजिए, सुमेलित करने का है, यानी कि इसमें यहाँ पर रियासत दे रखे हैं और रियासत संघ जो है उनका राजस्थान विलय की तिथि है, राजस्थान विलय की तिथि है। अब देखो उदयपुर, उदयपुर और राजस्थान में विलय की जो तिथि है उनमें उदयपुर रियासत का कब विलय हुआ है, मत्स्य संघ, अजमेर, मेरवाड़ा, जैसलमेर। अब कब कब विलय हुआ है तो देखो यहाँ पर 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास की बात करें तो 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास इसमें विलय है किसका, जैसलमेर का। एक में चार में एक हो जाएगा। उदयपुर, उदयपुर का विलय हुआ था 18 अप्रैल 1948, तो ये यहाँ हो जाएगा। मत्स्य संघ का बना है 18 मार्च 1948 और अजमेर मेरवाड़ा 1 नवंबर 1956। तो इसका जो आंसर है अब मिलान करके देखते हैं, तो ए में तो कितना हो जाएगा चार, बी में क्या हो जाएगा तीन, सी में क्या हो जाएगा दो और डी में क्या हो जाएगा एक। तो तैंतालीस इक्कीस इसका आंसर होगा और तैंतालीस इक्कीस किस में है, बी में है। तो इसका दोस्तों आंसर क्या हो जाएगा, बी आंसर हो जाएगा। यानी कि तैंतालीस इक्कीस इस प्रकार इनका मिलान हुआ है। यानी कि उदयपुर जो है उस उदयपुर का, उदयपुर 18 अप्रैल 1948 ईस्वी, 18 अप्रैल 1948 ईस्वी को इसका गठन हुआ है। और 18 अप्रैल 1948 ईस्वी को कौन सा चरण था, तो उदयपुर का विलय किया गया था। और उदयपुर का जो विलय किया गया था वो उदयपुर का विलय किया गया था तीसरे चरण में, संयुक्त राजस्थान, संयुक्त राजस्थान में तीसरे चरण में उदयपुर का विलय किया जाता है। तो यानी कि यहाँ पर उदयपुर का 18 अप्रैल 1948 हो गया। मत्स्य संघ 18 मार्च 1948, जिसमें चार रियासत थी, अलवर, भरतपुर, करौली, धौलपुर, एबीसीडी, चार रियासत थी इसमें। और चार जो रियासतें हैं उन चार रियासतों को मिलाकर के इसका नाम मत्स्य संघ दिया गया था। और मत्स्य संघ नाम किसने दिया था, तो मत्स्य संघ नाम दिया था के एम मुंशी ने। तो के एम मुंशी जो है दोस्तों, उस के एम मुंशी ने यहाँ नाम दिया था मत्स्य संघ इसका। अजमेर, मेरवाड़ा, आबू, देलवाड़ा, इनका विलय किया गया था एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को, जिस दिन राजस्थान पूर्णतः बनकर के तैयार हुआ था, राजस्थान का निर्माण हुआ था, उस समय अजमेर मेरवाड़ा ये मिलाए गए थे। आगे बात करें जैसलमेर की, तो जैसलमेर चार रियासत में ली थी और चार जो रियासत थी उनमें कौन कौन सी रियासत थी चार, जयपुर, जोधपुर, जैसलमेर और बीकानेर। इन चारों को मिलाकर के नाम दिया गया था क्या, तो बृहद राजस्थान। और बृहद राजस्थान जो है वो संयुक्त राजस्थान संघ के साथ मिलकर के बृहद राजस्थान बना था। तो बृहद राजस्थान में टोटल रियासत थी चौदह। कितनी रियासत थी, चौदह रियासत थी उसमें, क्योंकि नौ तो दूसरे चरण की, एक तीसरे चरण की, दस और चार इसकी, तो चौदह रियासत थी। और दो ठिकाने थे, जिसमें एक तो लावा जो जयपुर के साथ विलय हुआ था और एक था यहाँ पर बांसवाड़ा के साथ में कुशलगढ़ ठिकाना। तो दो ठिकाने थे और चौदह रियासत थी उसमें। तो यहाँ पर अगर हम बात करें देखो कि मत्स्य संघ है, मत्स्य संघ इसका विलय कब किया गया था? तो मत्स्य संघ का पांचवें चरण में जाकर के विलय किया गया था और पांचवें चरण में विलय किया था, चौथे चरण बृहद राजस्थान के साथ उसको मिलाया गया था डॉक्टर शंकर देवराव समिति की रिपोर्ट के आधार पर। तब इसका नाम रखा गया था संयुक्त बृहद राजस्थान, संयुक्त बृहद राजस्थान इसका नाम रखा गया था। अगला प्रश्न क्या कह रहा है, देखो राजस्थान के एकीकरण के संदर्भ में सत्य कथन है। राजस्थान के एकीकरण के संदर्भ में सत्य कथन है। तो राजस्थान के एकीकरण के संदर्भ में जो कथन दिए हुए हैं उनको सही से पढ़ना है, फिर आंसर देना है। देखो राजस्थान का एकीकरण सात चरणों में संपन्न हुआ था। राजस्थान का एकीकरण कितने चरणों में? सात चरणों में संपन्न हुआ था, ये बात बिल्कुल सही है, ठीक है। तो सत्य कथन पूछ रहा है इसमें से। राजस्थान का एकीकरण 18 मार्च 1948 से 1 नवंबर 1956 संपन्न हुआ है, बिल्कुल सही बात है। राजस्थान एकीकरण में आठ वर्ष सात माह चौदह दिन का समय लगा है, यानी कि ये बात सभी सत्य बातें हैं। सातों जो तीनों ऑप्शन हैं वो तीनों बात बिल्कुल सही है, करेक्ट हैं। यानी कि राजस्थान एकीकरण सात चरणों में हुआ है। राजस्थान का एकीकरण 18 मार्च 1948 को पहला चरण हुआ था और 1 नवंबर 1956 को लास्ट सातवां चरण हुआ है। तो इन सात चरणों में ये जब संपन्न हुआ है तो इसमें यहाँ से लेकर के जो समय लगा है टोटल वो आठ वर्ष सात माह चौदह दिन का समय लगा है। यानी कि तीनों बात जो कथन दिए गए हैं वो तीनों के तीनों कथन क्या हैं दोस्तों, बिल्कुल करेक्ट हैं, सत्य कथन हैं और सत्य कथन दिए गए हैं। तो इसका जो आंसर है वो क्या हो जाएगा, डी आंसर हो जाएगा। डी इसका करेक्ट आंसर है, डी बिल्कुल सही आंसर है इसका। अगला प्रश्न देखो, राजस्थान के एकीकरण के समय क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटी रियासत कौन सी थी? राजस्थान के एकीकरण के समय क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटी रियासत कौन सी थी? प्रतापगढ़, किशनगढ़, सिरोही, शाहपुरा। प्रतापगढ़, किशनगढ़, सिरोही और शाहपुरा। सबसे छोटी रियासत पूछ रहा है कि सबसे छोटी रियासत कौन सी थी राजस्थान एकीकरण के समय क्षेत्रफल की दृष्टि से। अब देखो क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटी रियासत कौन सी है इनमें? प्रतापगढ़, किशनगढ़, सिरोही, शाहपुरा। सबसे कम जो क्षेत्रफल है वो किसका है? अब रियासतों में वैसे अगर हम देखें तो अगर यहाँ पर अब रियासत कौन कौन सी है जिनका क्षेत्रफल सबसे कम है। अब क्षेत्रफल की बात कर रहा है तो अच्छे से पढ़ करके इसको देखना है कि क्षेत्रफल किसका कम है, क्षेत्रफल किसका कम है वो देखना है कि प्रतापगढ़ है, किशनगढ़ है, सिरोही है, शाहपुरा है, कौन सी रियासत है जिसका क्षेत्रफल सबसे कम है, सबसे कम क्षेत्रफल है, उसका आंसर देखना है, अच्छे से आंसर देना है। देखो यहां पर जो रियासत है ठिकानों में तो सबसे छोटा ठिकाना जिसका सबसे कम क्षेत्रफल था वो था लावा।
लावा जो ठिकाना था उसका सबसे कम क्षेत्रफल था। ठिकानों में तो लावा हो जाता है और रियासतों में कौन सी होती है? शाहपुरा रियासत थी। तो रियासतों में शाहपुरा ऐसी रियासत थी जिसका सबसे कम क्षेत्रफल था और ठिकानों में लावा ठिकाना था जिसका क्षेत्रफल सबसे कम क्षेत्रफल था। लावा का जो क्षेत्रफल था वो 20 वर्ग मील ही था, 20 वर्ग मील, 20 वर्ग मील क्षेत्रफल माना जाता है लावा ठिकाने का। लावा जो ठिकाना था इसका 20 वर्ग मील क्षेत्रफल था। और यहाँ पर अगर हम बात करें शाहपुरा, तो शाहपुरा का जो क्षेत्रफल है इन सभी रियासतों में सबसे कम रियासत जो है उनमें सबसे कम क्षेत्रफल माना जाता है शाहपुरा का। राजस्थान एकीकरण के कौन से चरण में करौली रियासत का विलय हुआ था? तो देखो पहला जो चरण हुआ था उसका नाम था मत्स्य संघ, मत्स्य संघ। और मत्स्य संघ का नाम मत्स्य संघ नाम दिया था किसने? के एम मुंशी ने। के एम मुंशी द्वारा इसका नाम मत्स्य संघ दिया गया। तो के एम मुंशी ने इसका नाम मत्स्य संघ दिया था। अब मत्स्य संघ में रियासत मिलाई गई थी चार, ए बी सी और डी, अलवर, भरतपुर, करौली, धौलपुर। तो यानी कि चार रियासत मिलाई गई थी, A B C D, Alwar, Bharatpur, Karauli, Dholpur. और चार जो रियासत मिलाई गई थी अलवर, भरतपुर, करौली, धौलपुर, ये जो रियासत थी इनमें अब देखो यहाँ पर करौली कौन से मिली है? प्रथम में मिली है। तो पहले चरण में करौली का विलय हुआ है। करौली के इस समय शासक थे कौन? गणेश देवपाल, गणेश देवपाल। तो गणेश देवपाल करौली के शासक थे जो पहले चरण के उपराज प्रमुख बने थे, उपराज प्रमुख बने थे। तो पहले चरण के उपराज प्रमुख बने थे वो करौली के कौन बने थे? गणेश देवपाल बने थे। और राज प्रमुख जो बने गए थे वो राज प्रमुख धौलपुर महाराजा बनाए गए थे उदयभान सिंह, उदयभान सिंह। तो महाराजा उदयभान सिंह जो थे वो महाराजा उदयभान सिंह धौलपुर के शासक थे। और महाराजा उदयभान सिंह जो हैं धौलपुर के शासक, वो इस समय यहाँ के राजप्रमुख बनाए गए थे पहले मत्स्य संघ के। तो राजप्रमुख बने थे धौलपुर महाराजा कौन? तो धौलपुर महाराजा थे वो राजप्रमुख बनाए गए थे उदयभान सिंह। इस समय अलवर के राजा थे महाराजा तेज सिंह, महाराजा तेज सिंह। तो महाराजा तेज सिंह जो थे वो एकीकरण के समय कहाँ के शासक हैं? अलवर के। और भरतपुर के राजा थे महाराजा ब्रजेंद्र सिंह, महाराजा ब्रजेंद्र सिंह। तो महाराजा ब्रजेंद्र सिंह जो हैं वो महाराजा ब्रजेंद्र सिंह भरतपुर के शासक थे इस समय, महाराजा ब्रजेंद्र सिंह, महाराजा ब्रजेंद्र सिंह ये इस समय भरतपुर के शासक थे। इसके साथ में एक ठिकाना मिलाया गया था अलवर के साथ में, और उस ठिकाने का नाम था नीमराणा ठिकाना। कौन सा? नीमराणा ठिकाना। और नीमराणा का विलय किया गया था किसके साथ में? अलवर के साथ में। और नीमराणा के शासक थे राव राजेंद्र सिंह, राव राजेंद्र सिंह। तो राव राजेंद्र सिंह राव राजेंद्र सिंह ये इस समय नीमराणा के ठाकुर थे, ठिकानेदार थे। तो राव राजेंद्र सिंह ठिकानेदार थे नीमराणा के। महाराजा तेज सिंह अलवर के राजा थे, भरतपुर के महाराजा ब्रजेंद्र सिंह थे, धौलपुर महाराजा उदयभान सिंह थे, राजप्रमुख बनाए गए थे और उपराजप्रमुख बनाए गए थे करौली के राजा। और करौली के राजा थे कौन? गणेश देव पाल। तो ये करौली के राजा थे एकीकरण के समय समय। तो चार रियासत मिली थी और मत्स्य संघ में चार रियासत थी, अलवर, भरतपुर, करौली, धौलपुर। तो करौली का जो रियासत है उसका विलय हुआ था पहले चरण में राजस्थान एकीकरण में। तो इसका जो आंसर है दोस्तों वो क्या हो जाएगा? ए आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखो, राजस्थान के एकीकरण के समय निम्नलिखित में से कौन सा ठिकाना नहीं था? राजस्थान के एकीकरण में कौन सा ठिकाना नहीं है? अब ठिकाने की बात कर रहा है कि कौन सा जो है ठिकाना नहीं है इनमें से। अब ठिकाने कौन कौन से हैं तो देखो, कुशलगढ़, किशनगढ़, नीमराणा, लावा। कुशलगढ़ ठिकाना था और कुशलगढ़ का विलय किसमें हुआ था? तो कुशलगढ़ का विलय हुआ था बांसवाड़ा में। इनके विलय की बात करें तो देखो इसका विलय बांसवाड़ा में है। चलो ऐसे लिख देते हैं इसको, बांसवाड़ा में। कहाँ पे है? बांसवाड़ा में है। और शासक कौन थे कुशलगढ़ के जब विलय हुआ था इसका? तो इस समय यहाँ के ठाकुर जो थे वो ठाकुर कौन है कुशलगढ़ के? तो कुशलगढ़ के ठाकुर थे राव हरेंद्र सिंह, राव हरेंद्र सिंह, राव हरेंद्र सिंह। तो राव हरेंद्र सिंह कुशलगढ़ के शासक थे। किशनगढ़ रियासत थी, किशनगढ़ आंसर हो जाएगा इसका, ठिकाना नहीं था किशनगढ़। और किशनगढ़ के शासक कौन थे? तो किशनगढ़ के शासक थे सुमेर सिंह राठौड़। राठौड़ वंश था यहाँ पर, सुमेर सिंह राठौड़ थे, सुमेर सिंह राठौड़। तो सुमेर सिंह राठौड़ शासक है यहाँ के। नीमराणा, नीमराणा का विलय हुआ था अलवर में। नीमराणा का विलय किसमें हुआ था? अलवर में। और नीमराणा जो है, इस नीमराणा के शासक कौन थे? तो राव राजेंद्र सिंह, राजेंद्र सिंह। तो राजेंद्र सिंह जो हैं वो यहाँ के शासक थे दोस्तों। और राजेंद्र सिंह शासक हैं। लावा, लावा का विलय हुआ था जयपुर में। कहाँ पे? जयपुर के साथ विलय हुआ था, टोंक में पड़ता है लावा, ठीक है। तो लावा का विलय जयपुर रियासत में हुआ था और जयपुर रियासत के साथ विलय हुआ। और लावा के ठाकुर कौन थे? तो ठाकुर थे वंश प्रदीप, वंश प्रदीप। तो वंश प्रदीप जो हैं वो लावा के ठाकुर थे इस समय। और यहाँ पर अब इनमें से तीन ठिकाने थे राजस्थान एकीकरण के समय, 19 रियासतें थीं और एक केंद्र शासित प्रदेश था। तो तीन ठिकाने हैं और तीन जो ठिकाने हैं उनमें ये तीनों ठिकाने, और जिसमें किशनगढ़ जो है वो ठिकाना नहीं है। किशनगढ़ क्या है? तो किशनगढ़ इस समय रियासत है दोस्तों। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? बी आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखो, निम्नलिखित सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सही मिलान कीजिए। एकीकरण का चरण और दिनांक दे रखे हैं, एकीकरण का चरण दे रखा है और एकीकरण का दिनांक दे रखा है। अब एकीकरण का चरण दिनांक जब दिया हुआ है तो यहाँ अच्छे से देखना है। देखो, प्रथम चरण 18 अप्रैल 1948, तृतीय चरण 1 नवंबर 1956, पंचम चरण 18 मार्च 1948 और सप्तम चरण 15 मई उन्नीस सौ उनचास।
अब यहाँ इसको आपको सही से देखना है अच्छे तरीके से कि मिलान करके कि कौन सा सही मिलान होगा। तो देखो पहला जो चरण है वो कब है, 18 मार्च 1948 ईस्वी। तो यानी कि ए में क्या हो जाएगा, 3 हो जाएगा, 18 मार्च 1948 ईस्वी। तो 18 मार्च 1948 ईस्वी को ए में 3 हो गया। तृतीय चरण, और तृतीय चरण है संयुक्त राजस्थान 18 अप्रैल 1948 ईस्वी। पंचम चरण है पांचवा चरण 15 मई उन्नीस सौ उनचास ईस्वी और सातवां चरण है 1 नवंबर उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी। ऐसे मिलान हो जाएगा इसका तीन एक तीन एक चार दो इकतीस बयालीस, इकतीस बयालीस आंसर होगा। और इकतीस बयालीस किस में है, ए में है। तो इसका जो आंसर होगा दोस्तों वो क्या होगा, ए आंसर होगा। बिल्कुल एकदम परफेक्ट मिलान किया गया। और उसके आधार पर अगर हम देखें सभी चरणों की हमें डेट याद होनी चाहिए, जिसमें देखो अगर हम देखें तो डेट जो है वो क्या क्या है, अठारह पच्चीस अठारह, अठारह पच्चीस अठारह, ठीक है, तीस पंद्रह छब्बीस एक, ये है डेट। अठारह पंद्रह अठारह पच्चीस अठारह तीस पंद्रह छब्बीस एक, ये तो डेट है। और अगर हम वर्ष की बात करें तो तीन अड़तालीस में है, दो उनचास में, एक पचास में, एक छप्पन में। तीन अड़तालीस, तीन अड़तालीस में है, दो उनचास में है, पाँच और एक आपके पचास में है और एक छप्पन में है। ऐसे ये सन हैं इनके। तो यहाँ पर जो सात चरण हुए हैं वो सात चरणों की डेट हैं। उनमें अगर हम देखें तो पहला 18 मार्च 1948 ईस्वी, फिर 25 मार्च 1948 ईस्वी, 18 अप्रैल 1948 ईस्वी, 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास ईस्वी, फिर उसके बाद में 30 मार्च के बाद में आगे चलते हैं तो 15 मई उन्नीस सौ उनचास ईस्वी पांचवा चरण है, छठवां चरण 26 जनवरी 1950 है और सातवां चरण 1 नवंबर उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी है। ऐसे सात चरणों की डेट है जिनमें ये मिलान हुआ है, हमारा राजस्थान का एकीकरण बना है सात चरणों में। अगला प्रश्न क्या कह रहा है देखो, राजस्थान के एकीकरण के संबंध में असुमेलित को छांटिए। राजस्थान के एकीकरण के संबंध में असुमेलित को छांटिए। एकीकरण के चरण और उद्घाटन, एकीकरण के चरण और उद्घाटन। अब एकीकरण का चरण और उद्घाटन जो है उसके आधार पर अगर हम देख रहे हैं तो देखो एकीकरण का चरण और उद्घाटन द्वितीय, तृतीय, चतुर्थ और पंचम, द्वितीय, तृतीय, चतुर्थ और पंचम। अब उद्घाटनकर्ता कौन कौन है, अब देखो यहां पर क्या कह रहा है कि असुमेलित को छांटना है, सुमेलित कौन सा नहीं है। द्वितीय चरण एन वी गाडगिल, पहले और दूसरे का इन्होंने किया है। तृतीय चरण किसका, जवाहरलाल नेहरू ने किया है। चतुर्थ चरण वल्लभ भाई पटेल। चार चरणों का उद्घाटन हुआ था और चार चरणों के उद्घाटनकर्ता कौन कौन है, गाडगिल, गाडगिल, नेहरू, पटेल। मैंने आपको बताया हुआ है, इसको ऐसे याद रखना है, जी जी N P, G G N P, Gadgil Gadgil Nehru Patel. एक दो तीन चार, चार चरणों का उद्घाटन हुआ था और चार चरणों के उद्घाटनकर्ता ये हैं गाडगिल गाडगिल नेहरू पटेल। ऐसे उंगली पे याद कर लेना इनको, ठीक है, ये आराम से पेपर में सही हो जाता है। गाडगिल गाडगिल नेहरू पटेल यानी G G N P, Gadgil Gadgil Nehru Patel. तो Gadgil Gadgil Nehru Patel G G N P जो है उसके आधार पर अगर हम देखें तो गाडगिल गाडगिल नेहरू पटेल यहाँ पर जी जी एन पी। और राजस्थान एकीकरण के संदर्भ में यहाँ पर अगर हम देखें तो एकीकरण का चरण है उनका उद्घाटन, यहाँ पांचवा जो चरण है वो के एम मुंशी से संबंधित नहीं है। के एम मुंशी ने नाम दिया था और के एम मुंशी ने नाम दिया था राजस्थान एकीकरण के प्रथम चरण का, और प्रथम चरण का इन्होंने नाम दिया था क्या? मत्स्य संघ। मत्स्य संघ। तो इन्होंने तो मत्स्य संघ नाम दिया था राजस्थान एकीकरण के प्रथम चरण का, उद्घाटन नहीं किया है। आगे मत्स्य संघ का उपराज प्रमुख किसे बनाया गया था? तो राज प्रमुख उपराज प्रमुख अभी मैंने बताए थे आपको, उदयभान सिंह ये तो राज प्रमुख बने थे, राज प्रमुख बने थे और मत्स्य संघ के, और उपराज प्रमुख बने थे कौन? करौली के गणेश पाल उपराज प्रमुख। तो उपराज प्रमुख ये बनाए गए थे। और द्वितीय जो चरण है ये तो प्रथम चरण के हैं, और सेकंड चरण की बात करें तो सेकंड चरण में इधर देखो यहाँ पर भीम सिंह जो थे ये कोटा के हैं, भीम सिंह कहाँ के हैं? कोटा के हैं। बहादुर सिंह बूंदी के हैं, बहादुर सिंह बूंदी के हैं। ये तो बनाए गए थे राज प्रमुख, और इधर ये बनाए गए थे उपराज प्रमुख, उपराज प्रमुख। तो ये उपराज प्रमुख बनाए गए थे, ऐसे बनाए गए हैं। यहाँ पर पहले और दूसरे चरणों के राज प्रमुख उपराज प्रमुख दे रखे हैं ये। तो पहले का आपको मत्स्य संघ का उपराज प्रमुख पूछा है और मत्स्य संघ का उपराज प्रमुख कौन है? गणेश पाल है। दूसरे चरण का नाम क्या था? पूर्व राजस्थान संघ, पूर्व राजस्थान संघ है। तो पूर्व राजस्थान जो संघ है उसके महाराज भीम सिंह और बहादुर सिंह ये राज प्रमुख उपराज प्रमुख हैं। अगला प्रश्न क्या करा है देखो, पी सत्यनारायण राव समिति की सिफारिशों पर राजस्थान में विभागों का आवंटन हुआ, निम्नलिखित में से असुमेलित युग्म का चयन कीजिए। पी सत्यनारायण राव समिति की सिफारिशों पर राजस्थान में विभागों का आवंटन हुआ, निम्नलिखित में से असुमेलित युग्म का चयन कीजिए। अब देखो यहाँ पर पी सत्यनारायण राव समिति के आधार पर विभागों का चयन किया जाता है, आवंटन किया जाता है। न्याय विभाग कहाँ रखा है? जोधपुर में। कृषि विभाग कहाँ है? कोटा में नहीं है, कोटा में वन व सहकारिता विभाग है, वन व सहकारिता विभाग था कोटा में। शिक्षा विभाग बीकानेर बिल्कुल सही है, खनिज विभाग उदयपुर में, न्याय विभाग जोधपुर में, राजधानी जयपुर में। कृषि विभाग रखा गया था कहाँ पे? भरतपुर में। कृषि विभाग कहाँ पे था? भरतपुर में। तो असुमेलित युग्म पूछा है तो असुमेलित युग्म क्या हो जाएगा? यहाँ पर कृषि विभाग कोटा में नहीं, कोटा में वन व सहकारिता विभाग था, जबकि कृषि विभाग कहाँ था दोस्तों? भरतपुर में था। तो कृषि विभाग भरतपुर में था। तो इसका जो आंसर है वो आंसर क्या हो जाएगा? बी आंसर होगा, बी इसका करेक्ट आंसर है। पी सत्यनारायण राव समिति थी, उसने रिपोर्ट दी थी, उसके आधार पर विभागों का आवंटन किया जाता है और विभागों का आवंटन करके फिर यहाँ पर राजधानी जो है वो राजधानी तो बनाई गई थी। राजधानी किसको? जयपुर को बनाया गया था। तो राजधानी जयपुर को बनाया गया था। न्याय न्याय विभाग जो है वो जोधपुर में रखा जाता है, कृषि विभाग भरतपुर में रखा जाता है, कोटा में वन व सहकारिता विभाग रखा जाता है, शिक्षा विभाग जो रखा जाता है वो कहाँ पे? बीकानेर में रखा जाता है और खनिज विभाग स्थापित किया जाता है और खनिज विभाग स्थापित किया जाता है कहाँ पे? उदयपुर में। तो खनिज विभाग उदयपुर में स्थापित किया गया है। तो इसका जो आंसर है वो बी आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न क्या कह रहा है देखो, एकीकरण के दूसरे चरण की राजधानी थी। एकीकरण के दूसरे चरण की राजधानी क्या थी? तो एकीकरण का जो दूसरा चरण हुआ है उसकी राजधानी देखो, पहले की राजधानी क्या थी? अलवर। प्रथम चरण की राजधानी अलवर। सात चरण हुए हैं, राजधानी क्या कर रही है। दूसरे चरण की राजधानी क्या थी? तो दूसरे चरण की राजधानी कोटा। तीसरे चरण की राजधानी क्या थी? तो तीसरे चरण की राजधानी उदयपुर। और चौथे चरण की राजधानी क्या थी? तो चौथे चरण की राजधानी थी जयपुर। तब से लेकर आज तक राजस्थान की राजधानी क्या है? जयपुर है। तो चौथे चरण में राजधानी बना दी थी जयपुर। तो यहाँ पर एकीकरण के दूसरे चरण की राजधानी पूछा है आपसे, तो एकीकरण का दूसरा चरण है उसमें नौ रियासत मिलाई गई थी। अब नौ रियासत मिला करके जब यहाँ राजधानी बनाया गया था तो वो कोटा को राजधानी बनाया गया था। कोटा के साथ साथ महाराज भीम सिंह थे और महाराज भीम सिंह को क्या बनाया गया था? राज प्रमुख बनाया गया था। तो इसका जो आंसर है दोस्तों वो आंसर क्या होगा? तो इसका जो आंसर है वो आंसर हो जाएगा बी, एकीकरण के दूसरे चरण और एकीकरण के दूसरे चरण में कोटा को राजधानी बनाया गया था। अगला प्रश्न क्या कह रहा है देखो, कि समिति की सिफारिश के आधार पर बृहद राजस्थान में मत्स्य संघ का विलय किया गया। किस समिति की सिफारिश के आधार पर बृहद राजस्थान में मत्स्य संघ का विलय किया गया? तो कौन सी समिति थी जिसकी सिफारिश के आधार पर, सिफारिश के आधार पर बृहद राजस्थान में मत्स्य संघ का विलय किया गया था? पी सत्यनारायण राव समिति, अफजल अली समिति, शंकर देवराव समिति और मेनन समिति। कौन समिति? मेनन समिति। तो पी सत्यनारायण राव समिति है, अफजल समिति है, शंकर देवराव समिति है, मेनन समिति है। अब कौन सी समिति है जिसके आधार पर बृहद राजस्थान में मत्स्य संघ का विलय किया गया था? तो समिति थी डॉक्टर शंकर देवराव समिति। शंकर देवराव समिति थी, इसके अध्यक्ष थे शंकर देवराव और ये समिति गठित की गई थी मत्स्य संघ की जांच के लिए। तो अध्यक्ष तो, तो कौन थे? डॉक्टर शंकर देवराव थे और दो इसके सदस्य थे। अब दो जो सदस्य थे उनमें एक तो थे आर के सिद्धावा, आर के सिद्धावा। तो आर के सिद्धावा एक तो सदस्य हैं आर के सिद्धावा, आर के सिद्धावा और दूसरे हैं प्रभु दयाल, प्रभु दयाल। तो प्रभु दयाल और आर के सिद्धावा ये क्या हैं, यहाँ पर सदस्य हैं। शंकर देवराव समिति है और शंकर देवराव समिति जो है उसके अध्यक्ष बनाए गए हैं। शंकर देवराव समिति के अध्यक्ष हैं शंकर देवराव। मत्स्य संघ की जांच के लिए भरतपुर और धौलपुर की जनता जो है वो संस्कृति भाषा के आधार पर अपना विलय चाहती थी कहाँ पे, यूपी में, और उसका विरोध किया गया था मत्स्य संघ का भरतपुर के राजकुमार मान सिंह और देशराज सिंह द्वारा। इसलिए फिर समिति गठित की जाती है शंकर देवराव समिति। और फिर आर के सिद्धावा और प्रभुदयाल जो हैं, आर के सिद्धावा प्रभुदयाल दो इसके सदस्य बनाए जाते हैं और यहाँ पर फिर शंकर देवराव समिति है उसका गठन करते हैं। और शंकर देवराव जो समिति थी उसने फिर रिपोर्ट जब दी अपनी, तब 15 मई उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को चौथा चरण बृहद राजस्थान जो था उसमें विलय किया गया और उसमें विलय किया गया मत्स्य संघ का, तब उसका नाम रखा गया। यहाँ अगर हम बात करें तो उसका नाम क्या रखा गया, तो उसका नाम रखा गया संयुक्त बृहद राजस्थान। अगला प्रश्न देखो, राजस्थान के एकीकरण के तीसरे चरण के उद्घाटनकर्ता कौन से थे? तो उद्घाटनकर्ता जी जी एन पी, ये याद रखना है आपको, गाडगिल गाडगिल नेहरू पटेल, गाडगिल गाडगिल नेहरू पटेल। तो यहाँ पर देखो गाडगिल, इन्होंने दो का उद्घाटन किया। गोकुललाल असावा दूसरे चरण में प्रधानमंत्री थे, दूसरे चरण में क्या थे, प्रधानमंत्री थे। गाडगिल ने पहले और दूसरे चरण का उद्घाटन किया था। वल्लभ भाई पटेल ने तीसरे चरण का उद्घाटन किया था, वो चौथे चरण का उद्घाटन किया था। और अगर हम देखें जवाहरलाल नेहरू और पंडित जवाहरलाल नेहरू, इन्होंने तीसरे चरण का उद्घाटन किया था। तीसरे चरण संयुक्त राजस्थान का इन्होंने उद्घाटन किया था। और कहाँ पर उद्घाटन किया था, तो राजमहल सिटी पैलेस उदयपुर में उद्घाटन किया गया था। तो यहाँ पर इसका जो आंसर होगा दोस्तों वो क्या हो जाएगा, डी जवाहरलाल नेहरू। अगला प्रश्न क्या कह रहा है, सुनना, राजस्थान के एकीकरण के संदर्भ में निम्नलिखित को सही सुमेलित कीजिए। राजस्थान के एकीकरण के संदर्भ में निम्नलिखित को सही सुमेलित कीजिए। यहाँ पर संघ दे रखा है और गठन दे रखा है इकाइयों का। मत्स्य संघ का गठन कब किया गया था, 18 मार्च 1948 ईस्वी। राजस्थान संघ, राजस्थान संघ कब बना है, 25 मार्च 1948 ईस्वी। संयुक्त राजस्थान संघ 18 अप्रैल 1948 ईस्वी और बृहद राजस्थान 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास ईस्वी, 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को। तो यानी कि मत्स्य संघ और मत्स्य संघ जो है वो 30, मत्स्य संघ तीसरा हो जाएगा इसमें, तो यानी कि इसका 3 हो जाएगा। यहाँ अगर दूसरे की बात करें तो 2 हो जाएगा, सी में क्या होगा 1 हो जाएगा और डी में क्या हो जाएगा यहाँ 4 हो जाएगा। तो आंसर होगा इसका बत्तीस चौदह, बत्तीस चौदह इसका आंसर हो जाएगा। तो इसका सी आंसर हो जाएगा दोस्तों। क्या होगा, सी आंसर होगा, करेक्ट आंसर। सही मिलान इस प्रकार होगा इनका, चारों चरणों का जो मिलान है वो इस पर डेट का अठारह पच्चीस अठारह तीन उन्नीस सौ अड़तालीस ईस्वी में है और तीस मार्च उन्नीस सौ उनचास ईस्वी वो 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास ईस्वी चौथा चरण था। और 30 मार्च को प्रतिवर्ष हम राजस्थान दिवस मनाते हैं, क्योंकि इस समय राजस्थान लगभग कंप्लीट हो गया था। और यहाँ पर आज जो है ये जो प्रश्न मैंने सॉल्व कराए हैं परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण प्रश्न है। आप सभी इस क्लास को अगर लाइव नहीं ले पाते हैं तो बाद में आप जरूर इस क्लास को देखें, क्योंकि परीक्षा की दृष्टि से एकीकरण ऐसा टॉपिक है जिसमें सबसे ज़्यादा प्रश्न पूछे जाते हैं। प्रत्येक दिन आप डेली इस क्लास से जुड़ेंगे और इसका अगले दिन हम कल नेक्स्ट पार्ट लेंगे और वो पार्ट सेकंड रहेगा जिसमें सोलह प्रश्न से आगे करने वाले हैं दोस्तों। तो धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत, जय जय राजस्थान।